नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल Shubh Ya Ashubh में।
दोस्तों, date of birth में नंबर 5 जो होता है, अगर किसी की date of birth में नंबर 5 है तो वो एक ऐसा नंबर है जो आपको करोड़पति बनाने की ताकत रखता है। पर दिक्कत कब आती है कि पहली चीज, आपकी date of birth में नंबर 5 नहीं है, या फिर date of birth में नंबर 5 जो है या तो 2 से ज़्यादा बार आ रहा है, 3 बार, 4 बार, 5 बार आ रहा है, तो आपकी date of birth में दिक्कत आ जाती है। या फिर क्या हो सकता है कि आपकी date of birth में नंबर 5 एक या 2 बार आ रहा है, या तो एक बार आ रहा है या 2 बार आ रहा है, पर वो नंबर एक्टिवेट नहीं है। एक एग्जाम्पल समझ लीजिए कि मान लीजिए आप आईफोन लेके घूमते हैं और उस आईफोन में बैटरी नहीं है या फिर सिम नहीं है, तो क्या वो आईफोन जो है वो आपके किसी काम का है? क्या वो आपको कोई फ़ायदा देगा? नहीं देगा। तो अगर आपकी date of birth में नंबर 5 है और एक्टिवेट नहीं है तो ये उतना ही अच्छा है कि ना हो। अब नंबर 5 होता क्या है? नंबर 5 माना जाता है जिसका एक स्वामी ग्रह है बुध, ग्रहों का राजकुमार, हर समय बली रहता है, बहुत सारे गुण लाता है, बहुत सारे अवगुण लाता है, आपकी ज्ञान और बुद्धि का प्रतीक। बहुत सारे योग जो होते हैं ये नंबर वो बनाता है। इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर नंबर 5 आपकी date of birth में प्रेजेंट है तो आपको क्या बेनिफिट हो सकते हैं। अगर मैंने आपको कहा बेनिफिट भी होंगे, साथ में कुछ ना कुछ लॉसेस भी वो देगा आपको। हर नंबर कुछ बेनिफिट देता है, कुछ लॉस देता है। और अगर नंबर 5 आपकी date of birth से मिसिंग है तो उसकी REMEDIES क्या हो सकती हैं। और एक चीज जो और वीडियो में मैं डिस्कस नहीं करता कि अगर नंबर 5 आपकी date of birth में 2 से ज़्यादा बार आ रहा है, 3 बार आ रहा है, 4 बार आ रहा है या 4 से भी ज़्यादा बार आ रहा है, तो उसका आपके जीवन पर क्या इफेक्ट पड़ेगा और आपको क्या REMEDIES करनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप कहीं ना कहीं से भी पैसे की समस्या से जूझ रहे हैं तो ये वीडियो पक्का आपके लिए है। ऐसा क्यों? क्योंकि नंबर 5 जो होता है वो आपकी date of birth में सबसे पहले तो ये दो इंपॉर्टेंट योग बनाता है। पहला योग राजयोग, जिसके लिए नंबर चाहिए 4 5 6, और दूसरा धन योग, जिसके लिए नंबर चाहिए 4 5 6 7। अब नंबर 5 यहां पर करता क्या है?
नंबर 5 क्या करता है कि जिसकी DOB में नंबर 5 होगा उसके सामने जो भी चैलेंज आएगा, जो भी चैलेंज आ जाए, वो उस चैलेंज को एक चुनौती की तरह लेता है, एक्सेप्ट करता है, उससे लड़ता है और सक्सेस पाता है। इस टाइप के जो आदमी होते हैं वो नए-नए प्लान्स के एग्जीक्यूशंस में माहिर होते हैं। अगर नंबर 5 आपका एक्टिवेट है तो ठीक है, नए-नए प्लान्स बनाएंगे, उनका एग्जीक्यूशन करेंगे और बेनिफिट लेंगे। इसके बाद क्या करते हैं, बिजनेस करेंगे तो बिजनेस में रिस्क लेने में ये लोग हमेशा तैयार रहते हैं। इसलिए पाया गया है कि नंबर 5 अगर आपकी DOB में आता है तो बिजनेस का योग, शेयर मार्केट का योग, प्रॉपर्टी खरीदने का योग, ये सब आपके बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। इसके अलावा नंबर 5 और क्या देता है आपको? नंबर 5 आपको देता है संतान योग। अगर आपकी DOB में नंबर 4 5 7 आ रहा है आपके और आपके लाइफ पार्टनर के, तो कहीं ना कहीं संतान योग भी आपका बन रहा है, जिसमें नंबर 7 रिस्पॉन्सिबल होता है मेनली लड़के के लिए कि लड़का पैदा होगा। ठीक है, तो जिनकी DOB में 5 आता है उनके बारे में ये माना जाता है कि ये लोग ज़्यादा देर तक किसी चिंता में नहीं रहते। मतलब ज़्यादा देर ऐसा नहीं है कि किसी भी चीज़ को लेके बहुत ही ज़्यादा क्या रहेंगे, खुश रहेंगे या फिर सैड रहेंगे, दुखी रहेंगे, ऐसा नहीं है। जो भी सिचुएशन आएगी, जो भी सिचुएशन होगी, उसके हिसाब से अपने आप को ये ढाल लेते हैं। ये एक्सपर्टाइज होती है नंबर 5 की। और नंबर 5 आपको क्या देता है? नंबर 5 आपको देता है घर का योग। ये लोग जो होते हैं नंबर 5 वाले, वो बहुत आसानी से दूसरे लोगों के साथ फ्रेंडशिप करने में भी क्या होते हैं, बहुत माहिर होते हैं। अपना काम निकलवाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। और ऐसा माना जाता है कि ये आदमी को समझने में, परखने में अगर DOB में 5 है तो बहुत ही ज़्यादा माहिर होते हैं। इसके बाद और नंबर 5 आपको क्या देता है, साथ साथ मैं आपको नंबर 5 के जो गुण होते हैं वो भी बताता जा रहा हूं। नंबर 5 आपको देता है विदेश यात्रा का योग। ये आ गया आपका विदेश यात्रा का योग। विदेश यात्रा का योग कौन-कौन से अंक दे, अंक देते हैं? नंबर 2, 5, 6, 7। अगर ये चारों हैं तो कहीं ना कहीं विदेश यात्रा का योग होता है। यहां पर 5 नंबर कैसे हेल्प करता है कि 5 नंबर बनाता है आपको बहुमुखी प्रतिभा का धनी। मतलब आप जो है मल्टी टैलेंटेड टाइप के आदमी हैं, आपके पास लगभग हर एरिया के बारे में थोड़ी ना थोड़ी नॉलेज आपके अंदर है।
मल्टीटास्किंग आप कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग का मतलब है कि एक से ज़्यादा काम आप एक बार में कर सकते हैं। काम को अपने दम पे करना पसंद करते हैं और अपनी जिम्मेदारियों के लिए दूसरे पर डिपेंड नहीं होते। हाँ, अगर दूसरे लोगों के पास कोई समस्या आ रही है तो आप उसका समाधान लेके हमेशा साथ में बने रहेंगे। तो ये तो होते हैं इनके कुछ गुण। अब आप कैसे चेक करेंगे कि आपकी DOB में नंबर 5 है या नहीं? अगर आपको ये चेक करना आता है तो आप 2-4 मिनट का वीडियो स्किप करके आगे जाते हैं, जा सकते हैं। मीनवाइल नंबर 5 आपको क्या नेगेटिव ट्रेट भी देगा ये भी मैं आपको साथ-साथ समझा दूंगा। नंबर 5 कैसे देखते हैं DOB में इसके साथ। तो मान लीजिए कि जिस आदमी की DOB में हम 5 चेक करना चाह रहे हैं उसकी DOB है ये। अब आप प्लेनली देखोगे तो इसमें नंबर 5 कहीं पर नहीं आ रहा है, पर हम ऐसे नहीं देखते, हमारा देखने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। सबसे पहले हम क्या करते हैं फर्स्ट स्टेप में कि जितने भी नंबर आपकी DOB में हैं वो लिख लीजिए। इस व्यक्ति की DOB है 24 नवंबर 1986, नंबर आ रहे हैं 24111986 इस DOB में। इस DOB में यही नंबर आ रहे हैं सारे के सारे जो मैंने यहाँ पे लिख दिए। तो आपको फर्स्ट स्टेप के इन नंबरों को नोट कर लेना है जो भी आपकी DOB में आ रहा है। कुछ लोग मेरे को कई बार कह रहे थे कि आप सिंपल DOB लेते हैं, जैसे 2 7 1986, मतलब जिसमें डेट सिंगल डिजिट में हो और मंथ सिंगल डिजिट में हो। तो यहाँ मैंने एग्जांपल में एक ऐसी DOB ले ली जिसमें डे भी डबल डिजिट में है और मंथ भी डबल डिजिट में है, ताकि आपको समझने में थोड़ी सी आसानी रहे। तो फर्स्ट स्टेप आपने कर लिया जिसमें आपने DOB के सारे नंबर लिख लिए। अब इन नंबरों को हम क्या करते हैं, अपनी lo shu grid में, अपनी ग्रिड में भर देते हैं। भरने का तरीका यह है कि सबसे पहला नंबर आया 2, 2 की जगह होती है ये 2 नंबर है चंद्रमा का। तो अगर मैं एक ब्लैंक ग्रिड रखूं आपके लिए तो आपको 2 को यहां पर फिल करना है। अगला नंबर आया 4, 4 की जगह है ये, मैं 4 को इस जगह पे ब्लैंक में फिल करूंगा। चलिए फिल करके देख लेते हैं। सबसे पहले आया था 2, फिर आया 4, फिर आया 1, 1, एक और 1, 9, 8 और 6। मैंने अपनी ग्रिड में ये नंबर भर दिए। एक चीज यहीं पे क्लियर कर देता हूं कि अगर आपकी DOB में कोई भी नंबर 2 से ज़्यादा बार आता है, जैसे यहां पर आ गया एक नंबर 3 बार, अभी आ चुका है, पहले स्टेप में ही आ चुका है, तो थोड़ी सी दिक्कत है, मैसेज करिए, रिप्लाई मिल जाएगा। नॉर्मली रिप्लाई जो है लेटेस्ट मैसेज पे हो रहा है, क्योंकि मैसेज आजकल बहुत आ रहे हैं और उनको हो रहा है जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, बेल बटन दबी हुई है, जब आप चाहते हैं तो ये कर लीजिएगा।
साथ साथ आ जाते हैं इस चीज़ पे कि नंबर 5 में कमियां क्या-क्या होती हैं। सबसे बड़ी कमी अगर नंबर 5 आपके date of birth में है तो आपके अंदर कंसंट्रेशन की कमी है। कंसंट्रेशन की क्या है, आपके अंदर कमी बन रही है, एकाग्र आप नहीं हो पाते हैं, हर काम में जल्दबाजी दिखाते हैं, बिल्कुल मतलब पीस ऑफ माइंड के साथ कोई काम नहीं करेंगे और काम को करने के लिए आप ट्रिक्स का यूज़ करते हैं। कोई आसान सी ट्रिक मिल जाए, पैसा कमाने की कोई ट्रिक मिल जाए, कुछ भी करने की कोई ट्रिक मिल जाए, तो आप ट्रिक्स को ज़्यादा अपने जीवन में ऊंचा मानते हैं। अगर आपकी date of birth में 5 आ रहा है तो केयरफुल होके कोई काम नहीं करते, इसलिए क्या होता है, सक्सेस के चांसेस कई बार कम हो जाते हैं। यहां तक हमने बात की थी फर्स्ट स्टेप में कि, कि फर्स्ट स्टेप में जो नंबर आए वो लिख दिए और वही नंबर हमने यहां पर भर दिए। अब आते हैं सेकंड स्टेप पे। सेकंड स्टेप क्या होता है, आपका मूलांक या ड्राइवर नंबर निकालना। ये, ये व्यक्ति जो एग्जाम्पल वाला व्यक्ति है वो पैदा हुआ ट्वेंटी फोर्थ को, एक डबल डिजिट नंबर है। आप भी क्या हो सकते हैं, आपकी date of birth भी क्या हो सकती है, या तो 1 से लेकर 9 तारीख के बीच में हो तो ये एक सिंगल डिजिट नंबर में है, या फिर होगी 10 से लेके थर्टी फर्स्ट के बीच में। तो अगर आपकी date of birth आ रही है 1 से लेके 9 के बीच में, तो जिस तारीख को आप पैदा हुए वही आपका मूलांक सीधे सीधे हो जाएगा, ड्राइवर नंबर सीधे सीधे वही आ जाएगा। मान लीजिए आप 3 तारीख को पैदा हुए, मूलांक हो गया 3, 6 को पैदा हुए मूलांक हो गया 6, एट्थ को पैदा हुए मूलांक हो गया 8। दिक्कत कहां पे आएगी, जब आप टेंथ से लेके थर्टी फर्स्ट के बीच में पैदा होंगे। जैसे ये व्यक्ति ट्वेंटी फोर्थ को एक डबल डिजिट दिन में पैदा हुआ, क्या करना है, कुछ नहीं करना, जिस date of birth में जिस डे को वो पैदा हुआ उसके दोनों नंबरों को ऐड कर दीजिए। जैसे ये व्यक्ति ट्वेंटी फोर्थ को पैदा हुआ था, मैंने 2 और 4 को ऐड कर दिया, आ गया 6, और यही इस आदमी का मूलांक है। अब अगर आप थर्टी फर्स्ट को पैदा हुए तो 3 और 1 को ऐड कर दिए, मूलांक हो जाएगा 4। ट्वेंटी नाइन्थ को पैदा हुए, 2 प्लस 9 कर दीजिए, आ जाएगा 11, डबल डिजिट नंबर। फिर से उसको सिंगल डिजिट में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, 11 को 1 प्लस 1 कर देंगे, आ जाएगा 2। तो इस तरीके से आप अपना ड्राइवर नंबर निकालते हैं, ड्राइवर नंबर भी यहां पर भर देते हैं, नंबर 6 जो आया। इसके बाद थर्ड स्टेप में हम क्या करते हैं, हम निकालते हैं आपका भाग्यांक या जिसको हम क्या कहते हैं, कंडक्टर नंबर कहते हैं। कैसे निकालेंगे, फर्स्ट स्टेप में या फिर आपकी date of birth में जितने भी नंबर हैं, फर्स्ट स्टेप और date of birth में सेम नंबर आए हुए हैं, तो आपके DOB में जितने भी नंबर आए हुए हैं उन सबको ऐड कर दीजिए। ये मैंने ऐड किए नंबर सारे के सारे जो DOB में आ रहे थे। ये देखिए, यही नंबर है 24111986, इनको ऐड किया, ऐड करके आ गया 32, डबल डिजिट। और मैंने कहा मेरे को डबल डिजिट नंबर और जीरो नहीं चाहिए, जीरो भी नहीं चाहिए होता। तो अब इस 32 को मैं क्या करूंगा, सिंगल डिजिट में चेंज करने के लिए 3 प्लस 2 इक्वल टू 5। अगर यही मूलांक के केस में यहाँ पे 32 की जगह आ जाता 29, तो मैं करता 2 प्लस 9 इक्वल टू 11, डबल डिजिट होता होता 1 प्लस 1 इक्वल टू 2। तो मैं यहां से करके भी आपका क्या निकाल देता, भाग्यांक निकाल देता। इस व्यक्ति का भाग्यांक क्या आया, नंबर 5 आया, इसको भी भर देते हैं। ठीक है, यहां तक तो आया आपका कि आप अपनी DOB में इन नंबरों को कैसे निकालेंगे। अब आप देखिए, इस DOB को अगर मैं सिंपली देखता तो इसमें 5 नहीं आ रहा था, पर जब मैंने फर्स्ट स्टेप किया, आपका ड्राइवर नंबर, आपका कंडक्टर नंबर निकाला, तो कहीं ना कहीं नंबर 5 आ गया और वो भी मैंने यहां पर भर दिया। एक बात ध्यान रखिएगा कि जो नंबर 5 वाले होते हैं ना, वो थोड़े से इम्पेशेंस टाइप के होते हैं, उनके अंदर पेशेंस की बहुत कमी होती है, बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा रेस्टलेस टाइप के लोग रहते हैं, व्याकुल रहेंगे, किसी भी चीज़ से सेटिस्फाई नहीं होते। और इसीलिए जो ये रिलेशनशिप में आते हैं ना, लव रिलेशन में या शादी में, तो इनको थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। दूसरी चीज़ क्या है, नंबर 5 देता है आपको बुद्धि, सोचने समझने की क्षमता। तो नंबर 5 वाले लोग दिमाग का उपयोग बहुत ज़्यादा करते हैं, तो इनको कुछ बीमारियां होने के भी चांस बने रहते हैं। बीमारी कौन-कौन सी हो सकती है? नींद ना आने की बीमारी, बॉडी में पेन हो रहा है, तनाव रह रहा है, एंग्जाइटी रह रही है, पेट खराब रहेगा, सर में दर्द, नाक में, आंखों में दर्द, ये सब इनको होने की संभावनाएं बनी रहती हैं। अब आते हैं किस चीज पे कि अगर आपकी DOB में नंबर 5 नहीं आ रहा है, मिसिंग है, तो आपको क्या दिक्कतें आ सकती हैं। मतलब मिसिंग 5 आपकी लाइफ में क्या-क्या प्रॉब्लम लेके आएगा। अब तक तो मैंने आपको बताया था कि अगर नंबर 5 है तो आपको क्या बेनिफिट होंगे, नंबर 5 है तो आपको क्या-क्या लॉस होंगे। अब बात करेंगे अगर नंबर 5 मिसिंग है तो आपकी लाइफ में क्या-क्या दिक्कतें आ सकती हैं। अगर नंबर 5 मिसिंग है तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि आप अपनी लाइफ में कोई भी गोल सेट करने में दिक्कत आएगी। मतलब लाइफ का क्या एम है, क्या उद्देश्य है, इसमें दिक्कत आने वाली है।
और क्या होगा, किसी भी चीज़ की इच्छा शक्ति की आपके अंदर, डिज़ायर की आपके अंदर कमी रहेगी तो आपके जो मेजर प्रोजेक्ट हैं वो फेल होंगे। और क्या है नंबर 5 मिसिंग है तो आपको एक कांस्टेंट मोटिवेशन चाहिए, कांस्टेंट मोटिवेशन चाहिए, लगातार कोई आपको मोटिवेट करता रहे तो आप खुश हैं, थोड़ा बहुत काम करेंगे, राइट ट्रैक पे चलेंगे। पर जहां मोटिवेशन खत्म वहां पे काम खत्म। और क्या करोगे आप, आप अपने लिए कुछ ऐसे गोल सेट कर लोगे जो अनरियलिस्टिक गोल हैं, जो सही नहीं हो सकते। कुछ ऐसे गोल सेट करोगे तो दिक्कतें आएंगी। और क्या दिक्कत आएगी नंबर 5 नहीं है तो लैक ऑफ कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन में बहुत दिक्कत आएगी, किसी को अपनी बात कम्युनिकेट करने में, बताने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। मनी लॉस लगातार करेंगे, पैसे की दिक्कत तो हमेशा रहेगी रहेगी। जिनके पास नंबर 5 नहीं होता उनके पास काफ़ी हद तक पैसे की कमी रहती है। मैंने बताया था राजयोग, धन योग, घर का योग, ये सब जो है नंबर 5 कहीं ना कहीं एक कंबाइनिंग फैक्टर है जो मिलके काम करता है इन सब योगों को बनाने में। और ये दिक्कतें कब तक चलेंगी आपकी मेजरली, जब तक आप 34 इयर्स के नहीं हो जाते। अगर 5 मिसिंग है और आप उपाय नहीं करते तो ये दिक्कतें आपका, ये जो बैड लक है आपका 34 इयर्स तक आपके साथ रहेगा। 5 मिसिंग है तो आपकी लाइफ में जो स्ट्रगल मैं कह सकता हूँ, आपकी लाइफ के स्ट्रगल जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। कोई अगर नया बिजनेस करना चाहेंगे खास तौर पे तो बिजनेस फेल होगा, लगातार बिजनेस फेल होगा। अपना घर बनाने में दिक्कत आएगी, विदेश यात्रा में दिक्कत आएगी, धन योग में दिक्कत आएगी। आपका अगर नंबर 5 मिसिंग है तो आप क्या होगा, क्राउड के बीच में लोगों के साथ मिल बांट के काम नहीं कर पाएंगे। तो करें क्या, कैसे अपने नंबर 5 को एक्टिवेट करें? वो लोग जिनका नंबर 5 है और साथ नहीं दे रहा, मतलब जिनके पास नंबर 5 होने के बाद भी ये सारे योग नहीं बन रहे, या फिर नंबर 5 मिसिंग है, उनको क्या रेमेडीज, क्या उपाय करने चाहिए जिससे नंबर 5 की फ्रीक्वेंसी उनको मिले। हर आदमी के पास सारे नंबर नहीं होते।
यूनिवर्स में सारी फ्रिक्वेंसियां किसी एक आदमी को नहीं मिलती, हर आदमी के पास अलग-अलग फ्रिक्वेंसी होती है। कुछ लोगों की फ्रिक्वेंसी एक्टिवेट होती है, वो उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा लेते हैं। कुछ लोगों के पास होता तो है आईफोन, पर उसमें सिम नहीं होता, बैटरी नहीं होती, वो उस आईफोन का फ़ायदा नहीं ले पाते। तो अगर आपके पास नंबर 5 नहीं है या फिर नंबर 5 की जो फ्रिक्वेंसी है वो आपकी एक्टिवेट नहीं है, तो आपको करना क्या चाहिए, रेमेडीज़ क्या करनी चाहिए। सबसे पहले सबसे आसान सी एक रेमेडी दे देता हूं आपको कि आप अपने पास एक ग्रीन कलर का हैंकी हमेशा रखें, रुमाल, ठीक है, हिंदी में लिख देता हूं आपके लिए, ग्रीन कलर का रुमाल रखें। पर यहां पर एक खास चीज को ध्यान में रखना कि ये हैंकी आपने रखा हुआ है, इस हैंकी को आप यूज ना करें, केवल जेब में रखने के लिए हैंकी है, यूज करने के लिए ये हैंकी आपका नहीं है। और क्या कर सकते हैं, आसान सा उपाय, 10 उपाय बताऊंगा, 10 में से 2 3 4 तो आप आसानी से कर सकते हैं। जो उपाय आप आसानी से कर सकते हैं वही उपाय आप करिएगा। मैं 8-10 उपाय आपको बता देता हूं। दूसरा उपाय क्या कर सकते हैं, अपने पास एक ग्रीन कलर का पेन रखिए। मैं कवर की बात कर रहा हूं, मैं इंक की बात नहीं कर रहा हूं। ग्रीन कलर का पेन रखिएगा, आप चाहें तो उसे यूज करें, चाहें तो ना करें, पर ग्रीन कलर का पेन आपके पास रहना चाहिए। और क्या कर सकते हैं, कहीं पर भी आपको अगर गाय मिलती है और अगर आप उसको हरा चारा खिला सकते हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स टाइप की या ग्रीन ग्रास खिला सकते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ होगा। अगर आपके पास 5 मिसिंग है या फिर एक्टिवेट नहीं है तो। और क्या कर सकते हो, कोई ज़रूरतमंद हो उसको ग्रीन कलर के कपड़े आप दान में दे दीजिए, वही green colour, green green green, number 5 मतलब ग्रीन कलर, ठीक है। तो कोई भी ज़रूरतमंद हो उसको अगर आप हरे रंग के कपड़े दान में देते हैं तो भी क्या होगा, आपके लिए शुभ रहेगा। और क्या कर सकते हैं, आप अपने पर्स में एक चीज़ है बड़ी आसानी से रख सकते हैं, एक सिक्का रखना है, कॉइन जिसे कहते हैं, एक कॉइन रखनी है। पर कॉइन किस चीज़ की होनी चाहिए, कॉइन होनी चाहिए तांबे की। तांबे के सिक्के अब नहीं चलते, तांबे के सिक्के पुराने ज़माने में चलते थे। आपको किसी पुरानी कॉइन की शॉप में जाना पड़ेगा, बहुत इफेक्टिव ये रेमेडी है। वहाँ से एक ले लीजिए, 10 15 20 रुपए में मिल जाएगा। या फिर किसी फेंग शुई की शॉप में जाइए, वहाँ भी आपको तांबे का सिक्का मिल जाएगा। ये अपने पास अपने पर्स में रखें।
नंबर 5 की एक स्पेशलिटी देखिए, अगर मैं 1 से लेके 9 नंबर तक लिखूं तो 5 नंबर बीच में आ रहा है और मेरे जितने भी ये चार्ट हैं बने हुए इसमें भी नंबर 5 बीच में आ रहा है। तो नंबर 5 जो है ये माना जाता है ये आपका पिवट पॉइंट है, आपका जो संतुलन करने वाला, लाइफ में बैलेंस लाने वाला नंबर है वो है कहीं ना कहीं पे नंबर 5। और इसको एक्टिवेट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि मान लीजिए अगर ये आपका घर है तो आपको करना क्या है कि घर के सेंटर में एक येलो कलर का बल्ब अगर आप लगा पाएं तो आपके लिए शुभ रहेगा, या फिर येलो कलर का झूमर होता है ना, जो लाइट का बड़ा सुंदर सा झूमर होता है, वो अगर आप लगा दें तो भी आपके लिए ये चीज़ अच्छा काम करेगी। ठीक है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में नंबर 5 नहीं है तो आपके जो घर है इसके सेंटर पॉइंट पे कोई ना कोई दोष हो सकता है। तो ऐसा मत कीजिएगा कि घर के सेंटर पॉइंट पे कोई आप छेद कर देते हैं। लोग कई क्या करते हैं, एक स्काई लाइट बना देते हैं, आपके जो टेरेस जो छत होती है उसमें एक स्काई लाइट टाइप की बना देते हैं ताकि सूरज की रोशनी आती रहे। तो घर के सेंटर में बिल्कुल ऐसा ना करें जिनकी डेट ऑफ बर्थ में नंबर 5 नहीं है वो। और क्या कर सकते हैं कि घर के ही सेंटर में कोशिश कीजिएगा कि कोई भी जो इलेक्ट्रिक आइटम है वो घर के सेंटर पे ना रखें और ख़राब इलेक्ट्रिक आइटम तो बिल्कुल भी ना रखें। इसके अलावा अगर आप क्रिस्टल का यूज़ करते हैं, क्रिस्टल क्या होता है, हमको ज़मीन से मिलता है, अर्थ से मिलता है, पर एक वो एक मेटल नहीं है। ठीक है, तो अगर आप क्रिस्टल का ब्रेसलेट पहनते हैं तो भी आपको फ़ायदा मिलेगा। हरे रंग के कपड़े आप वेंसडे के दिन, बुधवार के दिन, बुद्ध का बुद्ध देव का दिन है बुधवार, उस दिन आप क्या कर सकते हैं, हरे रंग के कपड़े पहन सकते हैं, ये भी आपको फायदा देगा। और क्या कर सकते हैं, दिन में 10 मिनट ऐसा कीजिए, केवल आप सनलाइट में बैठिए। ठीक है, अगर आप घर के छत में कहीं पर भी सनलाइट में 10 मिनट बैठ जाते हैं तो ये भी आपको फायदा देगा। नंबर 5 की बहुत अच्छी रेमेडी है। उम्मीद करता हूं आपको 8-10 रेमेडीज मैंने बताई हैं, 3 4 5 ऐसी होंगी जो आप आसानी से कर पाएंगे। अब आता है वीडियो का एक तीसरा या चौथा पार्ट, जिसमें हम ये बात करेंगे कि नंबर 5 अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में रिपीट हो रहा है, जैसे यहाँ पर तो नंबर 1 रिपीट हो रहा है, नंबर 5 रिपीट नहीं हो रहा है, पर अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में नंबर 5 रिपीट होता है कितनी बार, 2 से ज़्यादा बार, तो आपको क्या दिक्कत आ सकती है और उसके लिए आपको क्या रेमेडी करनी चाहिए।
तो दो से ज़्यादा बार कितनी बार आ सकता है आपकी date of birth में नंबर 5? या तो 3 बार आ जाए। तो अगर आपकी date of birth में 3 बार नंबर 5 आता है, 3 टाइम्स 5 आता है, तो ध्यान रखिएगा कि ऐसे लोग क्या होते हैं, थोड़े करेजियस, साहसी टाइप के होते हैं और इनका जो वो रहता है कि ये रिस्क लेने में बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं। नई नई अजीब अजीब सी जगह पे यात्रा करना इनको अच्छा लगता है, पर इनके ये जो गुण हैं इनको इसको सही डायरेक्शन देने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि इनमें दिक्कत क्या है कि ये लोग बोलने से पहले सोचते नहीं है, जो मन में आया सीधे बोल दिया, ये नहीं सोचेंगे कि सामने वाले को कैसा लगेगा। तो जब ये ऐसा करते हैं तो होगा क्या कि ये चीज़ इनको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत में ले आएगी, क्योंकि दूसरे के अगर दिल पे आप चोट पहुंचाएंगे तो वो कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपका नुकसान करने की कोशिश करेगा। तो नंबर 5 3 बार आ रहा है तो इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखिए। अब नंबर 5 अगर आपकी date of birth में 4 बार आ रहा है या 4 से ज़्यादा बार आ रहा है, 5 बार आ रहा है, 6 बार आ रहा है, तो ऐसे लोगों की नॉर्मली देखा गया है कि एक्सीडेंट के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और ये लोग क्या होते हैं, बहुत जल्दी उत्तेजित हो जाते हैं, ठीक है, जरा सा हल्की सी पिन मारी और रॉकेट की तरह उड़े। किसी भी काम को करने से पहले ज़्यादा सोचेंगे नहीं। और जब भी ऐसा होगा कि आपकी एक हैबिट हो जाएगी कि काम को करने से पहले सोचना नहीं है, तो ये चीज़ आपको नुकसान पहुंचाएगी। तो इस चीज़ से बचें। उपाय क्या करें? अगर नंबर 5 3 बार आ रहा है, 4 बार आ रहा है या 4 से ज़्यादा बार आ रहा है, तो सेम वही उपाय कि बुधवार के दिन आप क्या करें, गाय को हरा चारा खिलाएं, पत्तेदार सब्जी खिला सकते हैं, मूंग की दाल, हरी मूंग की साबुत दाल, घी हुआ आपका, ठीक है, इसको डिलीट कर देते हैं, घी हो गया, मूंग की दाल होगी, हरा कपड़ा हुआ, कांसे के बर्तन हुए, ये सब आप क्या करें, दान करें, डोनेट करें। और कोशिश करें कि वेंसडे के दिन जिनके date of birth में 3 बार, 4 बार या 4 से ज़्यादा बार 5 आ रहा है, वो कोशिश करें कि वेंसडे के दिन खास तौर से, बुधवार के दिन खास तौर से ग्रीन कपड़े ना पहने। पहली बार मैंने पहनने को कहा था आपको रेमेडी बताते हुए, पर यहाँ पर अगर आपकी date of birth में 3 बार आ रहा है या 3 से ज़्यादा बार आ रहा है तो आपको बुधवार को हरे कपड़े नहीं पहनने हैं।
अगर आप ये सब उपाय करते हैं तो मान के चलिएगा कि आपका नंबर 5 एक्टिवेट होगा। और अगर नंबर 5 एक्टिवेट होता है तो आपके ये जो बुध के इतने सारे योग हैं, बिजनेस के योग, शेयर मार्केट के योग, घर खरीदने के योग, संतान योग, धन योग, राजयोग, ये सब पक्का बनेंगे। जरूरी क्या है? नंबर 5 का एक्टिवेशन, वो जरूरी है। क्या उपाय करने चाहिए इसके मैंने आपको बता दिए। अगर वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अगर कोई डाउट है तो सवाल पूछिए, पर सवालों के जवाब किन के लिए हैं? केवल सब्सक्राइबर के लिए हैं। अगले वीडियो तक के लिए राधे राधे, धन्यवाद।